पी अपनी पहली 195 सीटों की सूचना दे रही थी जब घोशित कर रही थी ठीक उसी वक्त प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी बिहार में मौजूद थे और अंगाबाद बेगु सराय बिहार की मुख्य मंत्री नितीश कुमार दोनों जगहा मंच पर पीए मोदी के साथ खड़े दिखाई दिये यह तस्वीर इंडी गटबंदन के लिए आम चुनाव में सबसे बड़ी चोट करने वाली तस्वीर है इंडी गटबंदन ने अब तक सीट शेरिंग तक पर बात नहीं की है फॉर्मिले तह नहीं हो पहे हैं यहां बीजेपी ने 195 उम्मिदवारों की सूची सार्जनिक कर दिया नरेत्र मोजी जिन्दाबाल नरेत्र मोजी जिन्दाबाल पॉइले के ठेर तो देखे थे नौटों के ठेर देख रहे हैं आपका पैसा है इस जारगन के गरीब आदिवास्यों का पैसा है काम पुरा भी करते हैं और हमी उसे जन्ता जनार्दन को समर्पित भी करते हैं यह मोजी की गारंटी है और वो गुंज है की बार अब की बार चार सो पार यही आग्रह करूँगा कि एक बार खड़ा होकर के आदर निये प्रधान मंत्री जी का स्वागत करिए अभिनंदन करिए काय कर पर जुक में है कर खड़ा हो बीच में कौन खड़ी है अरे दूग और महिला काय कुछी हुए खड़ा हो दो हजार चौबिस साम चुनाओ की सबसे तगड़ी तस्वीर आपकी स्क्रीन पर है विपक्ष की कमर तोर देने वाली इस तस्वीर का गुणा भाग अब की बार चार सो के पार ले जाने की एक शमता वाला दिखता है बिहार के और अंगाबाद में मंच पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी है और उनके साथ हैं बिहार के मुक्ष मंतरी नितीश कुमार ये पहली तस्वीर है नितीश कुमार की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मंच पर जब से नितीश फिर से एंडिये के हुए है इस बार बिहार में लोग सभा का चुनाव लड़ने के लिए तयारी नहीं हो रहे हैं बिहार एंडिये के लिए स्वर्ग जैसा है पिछले लोग सभा के आकड़े एंडिये की बंपर जीत की संभावना से भरे हैं नितीश कुमार 2019 में भी NDA में थे और तब NDA ने बिहार की कुल 40 सीटों में से 49 सीटों पर जीत दर्श की थी बिहार के लोग सभा चुनाओं के रिकॉर्ड में और क्या-क्या दर्श है इसकी डीटेल आगे दिखाएंगे अभी पश्यम बंगाल में सियासत के दहकते सवालों की बरसात करते प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी को सुनिये कि पिके दवाओं में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओं बैनों के सम्मार के लिए लडाई ली लाठियां खाई कि मुसीवते जेली बीजेपी के दवाओं में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरत्तार करना पड़ा संदेश खाली के सुलक्ते शोलों को सियासी हवा में उचाल देना, जारखंड में पावर पॉलिटिक्स को विकास के एजेंडे वाली राजनीती के तौर पर सेट कर देना और चुनाव से एन पहले करोडों करोड के प्रोजेक्ट का एलान, सब एक साथ, एक तम, सब का साथ, सब का विकास वाली पटरी पर तेज रफतार से दोड़ने वाली रैलियों का 48 घंटे के भीतर रेला लगा देना प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की यही कार्यशायली है, यही 24 एंटू 7 एक्षन वाली रणनीती है, जिसे जनता सुन रही है और बीजे पी मान रही है कि अब की बार 400 के बार अब की बार 400 के बार एक ही गुंज है, मैं अभी आ रहा था, तो वो गुंज यहां पर भी सुनाई देती है, और वो गुंज है, अब की बार 400 पार अब की बार, अब की बार, अब की बार धनबार, जारखंड, होकी, पश्यम बंगार, क्रिश्ना नगर, पश्यम बंगार, बिहार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की नजर इस सुक्त उस सिस्टम पर है, जो आरोपियों के खिलाब सियासी फायदे के लिए खड़ा देख रहा है, जिसका दामन भ्रष्टाचार के दागों से भरा हुआ है, विपक्ष के पास बीजे पीसे लड़ने की बिना शक्ति वाली सोच के खिलाफ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी क्लियर है, जारखंड हो या पश्य मंगार जो भ्रष्टाचार करेगा, भ्रष्टाचार के आरोपियों को लिहाफ ओड़ा कर बचाएगा, उसे छोड़ूंगा नहीं, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जनता की राय पू पार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या एसी टीमसी को माप करेंगे एसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता और बैनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से दे रहा है नया कुछ भी नहीं है ना विकास वाला एजेंडा ना ही खाऊंगा ना खाने दूंगा वाली सोच ना विपक्ष से चटान की तरह टकराने वाली आदम में इच्छा सारे हतियार वही हैं जो प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी की राजनीती का ककहरा लिखते हैं जो उन्हें सत्ता के शिखत पर वेवी क्विक की तरह चिपका देती हैं लेकिन हतियार पुराने हैं उसकी शान उसकी धार और चलाने का तेवर बिलकुल नया है विपक्ष पुंध है जवाब नहीं सूझ रहा जारखंड से पश्चिम बंगाल से बिहार तक मोधी मोधी अराम बागवासी के अमार आंत्रिक सुबेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो बाशाने बेन तूफानी दौरा करते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी रात के तीन बजे गुरुवार को टेकट बांटने की रणनीदी पर विचार करते हैं बैठक करते हैं और एहले सुबा जारखंड के धनबाद में होते हैं देश की जनता को गैरंटी देते हम काम की शुरुआद भी करते हैं काम पूरा भी करते हैं और हमी उसे जनता जनाजन को समर्पिद भी करते हैं ये मोदी की गारंटी है इही मोदी के गारंटी है प्रद्धान मंत्री नरेंद्र मोदी के रैलियों के रफ्तार देखिये और तै कीजिए सत्ता के शिर्ष पर जहां दूर दूर तक विपक्ष का कोई संभावित चहरा नहीं देखता जहां हर खिलाफ रण नीती बीजेपी के बाग में कांटे की तरह उकती है और फिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उसका तिनका तिनका जड़ से जमीन से उखार देते हैं आपको आगे दिखाएंगे कि पश्यम मंगाल की सिर्फ तीन सीटों के समीकरण से कैसे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे पश्यम मंगाल में नारी शक्ती की ममताब एनरजी की सियासत को जोर का जटका दिया है लेकिन पहले तूफानी रैलियों को एक नजर देखिए एक्शन पैक्ट रैलियों का गडित देखेंगे तो आप चौक जाएंगे एक मार्च की सुबह पीम मोदी ने जारखन के धनबाद में रैली किया इसके बाद पीम मोदी ने सिंदरी में हाल और वरक प्रोजेक्ट का उधगाटन किया दोपहर ग्यार बजे पीम मोदी ने धनबाद, गिरिटी और कोडर्मा से आये लाखों कारेकरताओं को संभूधित किया जारखन से रवाना होकर पीम मोदी ने होगली के आराम बाग में जंग सभा कि प्रधान मंत्री एक मार्च की रात बंगाल में ही रुके दो मार्च की सुबा करिब साढ़े दस बजे मोदी पशिम बंगाल के नदिया जिले के कृष्णा नगर में थे बंगाल के बाद पीम ने बिहार के औरंगाबाद में विकास पर यूजनाओं का शिला न्यास किया फिर बिहार के वेगु सराय में सारवजनी कारेक्रम में शिर्कत की जिन तीन राज्यों में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने रालिया की उन राज्यों में लोकसभा सीटों की सेटेंग बीजेपी के बक्ष में है बिहार में बीजेपी अगर इस बार बढ़ी तो एक सीट बढ़ने की ही गुझाईश है 2019 में इंडिये ने बिहार में 49 सीटें जीती थी बिहार में लोकसभा की कुल 40 सीटें हैं नितीश कुमार फिर से इंडिये का हिस्सा है और बिहार में 2019 दोराने की पूरी संभावना है लेकिन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी चांस वाली राजनीती नहीं करते उनकी रणनीती की बिसात पर विपक्ष चाहे जमीन पर पड़ा हो लेकिन उसे कमजोर समझने की भूल नहीं की जा सकती चार सौ सीटों के टार्गेट में रत्ती भर की कोर कसर नहीं रह जाए इसलिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी विपक्ष की बख्या उधेड रहे है परिवारबादी राजनीती हाशिये पर जाने लगी है परिवारबादी राजनीती की एक और विडमना है माँ बाप से बिरासत में पार्टी और कुरसी तो मिल जाती है लेकिन माँ बाप की सरकारों के काम का एक बार भी जिक्र करने की हिम्मत नहीं पड़ती है ये है परिवारबादी पार्टियों की हालब बिहार की 40 सीटों का गणित लगा लिया आपने तो पश्यम मंगाल का रुख कीजिए जहां ममतब एनरजी की पूर्ण बहुमत की सरकार है लेकिन सरकार भरश्चाचार के आरोप से घिरी है गैंगरेप के पीडितों की अंसुनी आरोपों से खिरी है आरोपियों को शरण देने के आरोपों में फसी है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी चुन चुन कर बोलते हैं पश्यम मंगाल की टोटल लोगसभा सीटों का समीकरन सिर्फ तीन लोगसभा क्षित्रों में दोरे से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कैसे सेट कर दिया आपको आगे दिखाएंगे पहले इन तीन सीटों को ही क्यों चुना गया ये समझ लीजे जिन तीन सीटों पर पीएम मोदी ने रैलिकी उसमें आराम बाएक लोगसभा सीट से टियेम सी की अपरूमा पुददार सांसद है जिनने लोगसभा से निश्कासित कर दिया गया और बारा साथ से टियेम सी की ही काकोली घोश सांसद है मतलब पश्चम मंगाल में महिला प्रतिनिध्यों की टीमसी की ओर से कोई कमी नहीं है लेकिन संदेश खाली में महिलाओं के अधिकार के लिए अनुसुचित जाती आयो, मानवा धिकार आयो सवाल खड़े करता है लेकिन ममताव एनर्जी की सरकार एक्षन में नहीं आती नतीजा है कि ममता सरकार इस वक्त सूबे में माली सीटों से रैलियों का आगाज कर पश्यम बंगाल की महिलाओं को लाउड एंड क्लियर मैसेज दे रहे है कि पश्यम बंगाल में मा, माती और मानुस ने अमानुस का बोल बाला है मा, माती, मानुस ये इसके ढोल पितने वाली अजए माती है झाल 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 झाल